पुलिस और बदमाशों के बीच मुडबेड हो गई जिसमें गोली लगने से दो बदमाश खायल हो गई जिने पुलिस ने गिराफ़तार कर लिया जबकि उनके तीन साथी मौके से भागने में कामियाब रहे इस विश्री में पुलिस अधिक्षक संबग चक्रेश मिश्रा ने बताया कि एचोड़ो कमबो थाना चेतर में वहां चेकिंग के दुरान पुलिस को कुछ लोग भाते दिखाये दिये जब पुलिस ने रोकने का इशारा किया तो उन्होंने पुलिस स्कीम पर फाइरिंग कर जिसके बाद पुलिस द्वारा की गई जबावी कारेवाही में दो बदमाज खाया लोगे जिनने गिरफतार कर लिया गया है जिनके साथ की तलाश के लिए जनपर में नाकाबंदी कर दी गई है जल्दी उन्हें गिरफतार कर लिया जाएगा कि यह थाना एचोड़ा कम्बों के पास में आज यह सूचना मिली थी कि हमारे कुस दिन पहले चब्वासी में एक बड़ी लूट की घटना हुई थी जिसमें हम लोग उसको वरकाउट करने कोशिश कर रहे थे कल मुड़ा पांडे थाने के अंतरगत मुरादावाद में एक सब्सक्राइब कर रहा था उसके बागी साथ ही भाग गए थे इनका नाम हम लोगों को पता चला इनके उपर 25,000 रुटे का इनाम किया था तो आज जब इनको चैकिंग की जा रही थी इनके आधार पर तो इनकी एक मोटर साहिकी के साथ में और दो तमंचे के साथ में लोग है इन से पुस्ताच की जा रही है इनके तीन साथ ही भी फरार है उनके उपर भी 25,000 का इनाम है वो यहां एक बेंड से फारिंग करते हुए भागे है उनके लिए नाकावंदी लगा दी गई है तुड़े जिले में चेकिंग कराई जा रही है और जल्दी उनको भी हम लोग बुरफ कर द